हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम इस कार्यक्रम के दौरान जिस विषय पर आपसे बात करेंगे उस विषय का नाम है मंथली राशिफल, यानी कि मासिक राशिफल कहें या मंथली राशिफल, एक ही बात है। और ये सितंबर 2023 का है। और इस राशिफल के माध्यम से जानेंगे कि आप जो मकर लगन राशि के जातक हैं उनका सितंबर 2023 जो आने वाला महीना है वो किस प्रकार के रिजल्ट्स उनके लिए देने वाला है, या दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि सितंबर 2023 में जो ग्रहों की गोचर में आसमान में स्थिति रहेगी, अच्छी या ख़राब, उसके आधार पर आपको भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में जिन परिणामों की मिलने की संभावनाएं अधिक होंगी उसके विषय में आपसे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले सितंबर 2023 में जो ग्रहों की स्थिति बनेगी गोचर में, उससे भी हम आपको संक्षेप में अवगत कराना चाहेंगे और आपको बताना चाहते हैं कि ये, जैसा मैंने हमेशा इस बात को मैं कहता हूं जब भी राशिफल की बात होती है, कि ये लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और आपको ये भी बताना चाहेंगे कि ठीक मेरे पीछे स्क्रीन पर जो चार्ट डिस्प्ले हो रहा है, ये आप मकर लगन राशि के जो जातक हैं उन्हीं का ही चार्ट है। और इस चार्ट में ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट रूप से दर्शाया गया है, कौन ग्रह किस घर में, किस राशि में, किस ग्रह के साथ अपना संबंध बना करके बैठा है या अकेला बैठा है। लेकिन ये तो सब ठीक है, इसके अतिरिक्त कुछ ग्रह हैं जो अपना राशि का परिवर्तन भी करेंगे। तो हम ये सारी जानकारी आपको बहुत संक्षेप में देने जा रहे हैं ग्रहों से संबंधित। उसके बाद चर्चा होगी आपके साथ आपके राशिफल की, और अंत में बताएंगे आपको सरल, आसान और अचूक उपाय। अगर आप उन उपायों को करेंगे शिद्दत के साथ, पूरी श्रद्धा भाव के साथ, तो निश्चित रूप से आपकी जो तकलीफें हैं वो दूर होंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं सूर्य ग्रह की। देखिए, सूर्य ग्रह जो है आपके कुंडली में, आपके चार्ट में अष्टम भाव में बैठे हैं अपनी राशि सिंह में, अपने समग्रह बुध के साथ। और ये यहाँ पर 17 तारीख तक रहेंगे। और 17 तारीख को ये अपना राशि परिवर्तन करते हुए अपनी स्वयं की राशि सिंह से निकल करके ये अपनी सम राशि कन्या में प्रवेश करेंगे नवम भाव में, नाइन्थ हाउस में, जहां पर 6 नंबर लिखा हुआ है वहां पर ये जाएंगे। वहां पर इनके मित्र मंगल जो पहले से ही वहां मौजूद हैं उनके साथ इनका संबंध बनेगा, जो कि माह के अंत तक इसी प्रकार बना रहेगा। और अब बात कर लेते हैं बुध ग्रह की। बुध ग्रह भी जो है वो अपनी मित्र राशि सिंह में, अष्टम भाव में, एट्थ हाउस में बने हुए हैं, माह के आरंभ से ही क्या पहले से ही बने हुए हैं। और ये माह के अंत तक रहेंगे। कहने का भाव यह, पूरे सितंबर के महीने में बुध जो है वो अपनी मित्र राशि सिंह में अष्टम भाव में बने रहेंगे। लेकिन एक सितंबर से लेके और तेरह सितंबर तक तो ये रहेंगे अस्त, और तेरह सितंबर को ये पूर्व में उदय होंगे। उसके बाद फिर ये पंद्रह सितंबर को मार्गी हो जाएंगे। तो पंद्रह सितंबर से बुध की स्थिति बेहतर होगी और माह के अंत तक अच्छी स्थिति रहेगी। और बात करेंगे अब आगे मंगल ग्रह की। मंगल भी जो है वो अपना राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, अपनी शत्रु राशि कन्या में नवम भाव में ही बने रहेंगे। बस इतना परिवर्तन जरूर आएगा इनके मंगल को लेकर के कि ये 24 सितंबर को पश्चिम में अस्त हो जाएंगे, क्योंकि सूर्य इनके पास आ जाएंगे। सूर्य से इनकी जो नज़दीकियां हैं वो बढ़ेंगी, क्लोज हो जाएंगे ये सूर्य के, तो इसीलिए ये 24 सितंबर को पश्चिम में अस्त हो जाएंगे। आगे बात करते हैं केतु ग्रह की। केतु तुला राशि में, शुक्र की राशि में, शुक्र उनके मित्र हैं। ये भी कहा जा सकता है कि अपने मित्र के घर में दशम भाव में बने हुए हैं काफ़ी समय से, और अभी इस महीने भी पूरे महीने बने रहेंगे। आगे बात करेंगे शनि ग्रह की। शनि ग्रह भी अपनी स्वयं की राशि कुंभ में सेकंड हाउस में वक्री स्थिति में उल्टी चाल चल रहे हैं। पूरे महीने ऐसे ही इनकी स्थिति रहने वाली है, कोई परिवर्तन नहीं होगा। आगे बात करते हैं राहु की। राहु अपनी शत्रु राशि मेष में, मंगल के घर में, चतुर्थ भाव यानी फोर्थ हाउस में बने हुए हैं काफ़ी समय से, और अभी इस पूरे महीने भी बने रहेंगे। और इनका साथ अपने समग्रह गुरु बृहस्पति के साथ बना हुआ है, उसी के कारण चांडाल दोष का भी निर्माण हो गया है। क्योंकि जब भी राहु और बृहस्पति किसी भी घर में एक साथ बैठ कर के संबंध बनाते हैं तो इसके कारण से चांडाल दोष का निर्माण होता है, जो कि जातक को कभी भी अच्छे रिजल्ट्स नहीं देता है। अशुभ परिणामों का ही सामना जातक को करना पड़ता है इस राहु बृहस्पति के योग के कारण। और ये राहु इस महीने, जैसा मैंने कहा, पूरे महीने ऐसे ही बने रहेंगे, इसी राशि में, इसी घर में, इसी भाव में। अब बात कर लेते हैं गुरु बृहस्पति की। बृहस्पति जो है वो भी पूरे महीने यूं तो मेष राशि में ही रहेंगे, ये इनकी मित्र राशि है मेष राशि, मंगल उनके मित्र हैं, मंगल की राशि है ये, चतुर्थ भाव में ही बने रहेंगे अपने समग्रह राहु के साथ। अब जैसा मैं कह चुका हूं कि ये राहु और बृहस्पति का जो संबंध जब बनता है तो चांडाल दोष का निर्माण होता है। और बृहस्पति जो है वो यहाँ पर 4 सितंबर से वक्री स्थिति में आ जाएंगे, उल्टी चाल चलना आरंभ कर देंगे। 4 सितंबर से लेकर माह के अंत तक ऐसे ही रहेगी इनकी स्थिति फिर। और एक तो ये खुद वक्री हो जाएंगे और दूसरा इनका चांडाल दोष का निर्माण राहु के कारण चतुर्थ भाव में, तो चतुर्थ भाव बहुत ज़्यादा पीड़ित हो जाएगा, प्रभावित रहेगा राहु और बृहस्पति के प्रभाव के कारण। और इस घर से संबंधित जो भी परिणाम है वो मकर लगन राशि के जातकों के लिए काफ़ी परेशान कर सकते हैं। लेकिन आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमने जैसा कहा कि अंत में हम आपको कुछ आसान और सरल उपाय देने वाले हैं। आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए।
तो इससे आपको काफ़ी, अगर उपायों को करते हैं तो आपको बहुत लाभ मिलेगा। आगे बात करते हैं शुक्र ग्रह की। देखिए, शुक्र ग्रह जो हैं वो भी अपना राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, वो भी अपनी शत्रु राशि कर्क में बने हुए हैं, सप्तम भाव सेवेंथ हाउस में पूरे महीने ऐसे ही रहेंगे। लेकिन चार तारीख को, चार सितंबर को ये मार्गी हो जाएंगे, क्योंकि चार सितंबर तक ये वक्री रहेंगे उल्टी चाल, और चार सितंबर से मार्गी होकर के सीधी चाल चलना आरंभ कर देंगे और माह के अंत तक ये फिर इनकी स्थिति अच्छी रहेगी। बस इतना है कि ये शत्रु राशि में होंगे। तो ये वो ग्रहों की स्थिति है जो सितंबर 2023 में बनने वाली है आप मकर लगन राशि के जातकों के चार्ट में। अब इस चार्ट में जो ग्रहों की स्थिति है, इसी के आधार पर आपको परिणामों की प्राप्ति होगी। अब किस क्षेत्र में किस प्रकार के परिणाम अधिक प्राप्त हो सकते हैं उसकी बात हम अब आपसे करने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे आपके प्रोफेशन को लेकर के, करियर को लेकर कि आपका करियर कैसा रहेगा। देखिए, करियर में आपके लिए परेशानियां हैं। करियर मैं आपको बहुत स्पष्ट रूप से कहना चाहूँगा कि हालांकि ये परेशानियां कुछ ऐसी परेशानियां हैं कि मान लीजिए कि कोई समस्या आपके सामने आई, कोई कार्य को लेकर के समस्या आई, कुछ लोग आपको उस कार्य को लेकर के परेशानियां पैदा कर सकते हैं आपके लिए, लेकिन उसी में ही कुछ कहीं से कुछ ऐसा भी होगा कि वो आप कुछ लोग ऐसे भी होंगे या कुछ ऐसा वातावरण बनेगा कि कहीं से आपको सपोर्ट भी मिलेगा। तो जितनी परेशानी आपको होगी या जितनी तकलीफ होगी उसमें कुछ सपोर्ट भी कहीं से कुछ ना कुछ अवश्य मिलेगा। तो उसके कारण आपकी थोड़ा हिम्मत बढ़ेगी और आपकी ये इच्छा करेगी कि ठीक है, अब इस काम को करते हैं, थोड़ा चैलेंज सही, थोड़ा सा परेशानी ज़रूर सही, कोई बात नहीं, परेशानियों का सामना करेंगे और थोड़ा भी सपोर्ट हमें मिलता रहा तो हम इस कार्य को पूरा कर लेंगे। कुछ इस थिंकिंग के साथ, इस विचारधारा के साथ आप अपने कार्य क्षेत्र में अपने कार्यों को पूरा करेंगे। मतलब कहने का ये है कि चाहे आप रोजगार में हैं या व्यापार में हैं, तो ये स्थिति आपकी रहेगी। यहाँ पर जो है राहु जो है वो आपके लिए समस्या पैदा करेंगे। तो राहु के उपाय हम आपको देंगे, आप उनको कीजिएगा, निश्चित रूप से आपको उसका लाभ मिलेगा। अब आपसे बात करते हैं आपकी इनकम को लेकर के कि इनकम आपकी कैसी रहने वाली है। तो मेरे प्रिय साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इनकम आपको सामान्य से मध्यम होती रहेगी पूरे माह। तो इनकम को लेकर के किसी प्रकार की कोई परेशानी या दिक्कत या कोई इस तरीके की चीज़ आपको आए, आए इस सितंबर 2023 में, उसकी संभावना बिल्कुल ना के बराबर है, बल्कि हम तो कहेंगे है ही नहीं। और सुख सुविधाओं की बात करें तो जैसा हमने कहा कि फोर्थ हाउस में राहु बृहस्पति चांडाल दोष बना रहे हैं, उसका निर्माण कर रहे हैं साथियों, तो यहाँ पर सुख सुविधाओं को लेकर के थोड़ा सा कमी रहेगी आपके लिए। सुख सुविधाओं का लाभ लेने से आप थोड़ा सा वंचित रहेंगे, या ये कहा जाए कि सुख सुविधाओं का लाभ आपको कम प्राप्त होगा। आपको इतना और बताना चाहेंगे कि अगर आपका कोई प्रॉपर्टी से संबंधित कोई मसला है तो अभी आप उसको, उसके पीछे ना पड़ें, उसको पेंडिंग अगर रख सकते हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि ये अब राहु और बृहस्पति का जो चांडाल दोष है ये ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रहेगा। और जब ये राहु यहाँ से निकल जाएंगे तब हम आपसे कह सकते हैं, कहेंगे कि आप अपना जो भी करना है वो आप कर सकते हैं। तो अभी कुछ समय के लिए आप थोड़ा शांत रहें और जो भी प्रॉपर्टी से संबंधित मसला है, खरीद, अगर आप कोई खरीद रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी कोई सेल कर रहे हैं, तो अभी आप इसको एक ठंडे बस्ते में रख दें तो आपके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। या कोई वाहन आदि खरीदना चाहते हैं तो उसको भी आप अभी फ़िलहाल ना खरीदें, नहीं आपको उसमें कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं परेशानी या नुकसान उठाना पड़ सकता है। और बात करते हैं अब आपसे प्रेम संबंधों की कि प्रेम संबंध आपके कैसे रहने वाले हैं। देखिए, प्रेम संबंधों का जहाँ तक प्रश्न है, पूरे महीने आप बहुत ही रोमांटिक मूड में रहने वाले हैं, यह हम आपको बता दें। और रोमांटिक होने के वजह से आपका जो मित्र होगा, आप उसके प्रति भी मतलब अपने आप को एक तरीके से पूरा रोमांस आप उसके सामने चाहेंगे कि भाई जो भी मेरे पास है मैं इसको दे दूं। और बहुत, क्योंकि मैंने कहा कि रोमांटिक मूड में रहने वाले हैं आप पूरे महीने, तो जब व्यक्ति रोमांटिक मूड में होता है तो फिर उसकी बात ही कुछ और होती है और वो उसको अपने मित्र को गिफ्ट में भी बहुत कुछ दे देता है, उसके ऊपर खर्च भी करता है, सब कुछ होता है। तो ये जो महीना है, हालांकि आप बेशक बहुत रोमांटिक रहेंगे, बावजूद इसके कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपको इसमें कुछ कमी महसूस होगी कि भाई जैसा आप करना चाह रहे हैं अपने इस रोमांस में, उसमें कुछ ना कुछ कमी आपको खलेगी, उसका एहसास होगा कि कुछ ना कुछ कुछ है, कुछ कमी ये पूरी की जा सकती थी लेकिन कारणवश नहीं हो पा रही है। आगे बात करते हैं शादीशुदा ज़िंदगी के विषय में, वैवाहिक जीवन के विषय में। तो आपको बताना चाहेंगे कि वैवाहिक जीवन आपका बहुत सुखद रहने वाला है। वैवाहिक जीवन में किसी प्रकार का मुझे कोई दूर तक भी परेशानी नज़र नहीं आती है। पारिवारिक संबंधों को लेकर के मैं बताना चाहूँगा कि पारिवारिक संबंधों को लेकर के बीच-बीच में यदा कदा विशेष रूप से माह के मध्य तक थोड़ी बहुत समस्याएं पैदा हो सकती हैं, लेकिन माह मध्य से माह के अंत तक का जो समय होगा इसमें आपकी समस्याएं जो हैं वो काफ़ी हद तक आप सॉल्व कर लेंगे अपने व्यवहार से। और धन का जो क्या कहना चाहिए कि जो आप कहीं इन्वेस्टमेंट भी करना चाहते हैं तो धन की स्थिति तो आपकी अच्छी रहेगी। धन को लेकर के मैंने जैसा अभी बताया भी है कि कोई आगमन में भी कोई ऐसा नहीं होगा कि आपको धन की कमी का एहसास हो, तो वो आप धन को भी अच्छी जगह कहीं चाहेंगे तो प्लानिंग करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। और आगे बात करते हैं छात्रों को लेकर के। छात्रों का ये है कि भाई स्टडी जो कर रहे हैं स्टूडेंट्स मकर लगन राशि के, वो उनका सामान्य से मध्यम परिणामों की प्राप्ति आराम से हो पाएगी। और जो संतान है उसके लिए माता पिता को कहना चाहेंगे, मकर लगन राशि के जो माता पिता हैं उनकी संतान को लेकर के भी सामान्य से मध्यम परिणामों की प्राप्ति सितंबर माह में हो पाएगी। बात स्वास्थ्य की कर लेते हैं। देखिए, स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा सा आपको सचेत रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने थोड़ी भी लापरवाही कहीं की तो आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। ये तो था राशिफल आपका सितंबर 2023 का मकर लगन राशि के जातकों का। अब हम आपको देने जा रहे हैं कुछ उपाय। अगर आपने इन उपायों को किया तो निश्चित रूप से आपको इसका लाभ प्राप्त होगा। देखिए साथियों, अगर आप कर सकते हैं तो तीन माला कम से कम नित्य प्रतिदिन इस मंत्र की जरूर कर लिया करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और बहुत छोटा सा मंत्र है, लघु मंत्र है जो हम बताने जा रहे हैं, ओम राम राहवे नमः, ये मंत्र है। और इसके अतिरिक्त माथे पर पूजा करने के उपरांत प्रातःकाल केसर का तिलक अपने मस्तिष्क पे केसर का लगा लें, या फिर हल्दी का टीका लगा सकते हैं अगर केसर नहीं है तो हल्दी का टीका जरूर लगा लें, या अगर केसर घर में है तो केसर का टीका मस्तिष्क पे, अपने जिह्वा पे और अपनी नाभि पर, ये नित्य प्रतिदिन लगाना है आपको। बस इतना ही कार्य करना है, बाकी चीज़ें आपके जीवन में सब कुछ ठीक चलेंगी अगर इतना उपाय आपने कर लिया तो। प्रिय साथियों, ये था आप मकर लगन राशि के जातकों का सितंबर 2023 का राशिफल। आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक मात्रा में इसको आप शेयर करें ताकि जो दूसरे आपके मित्रगण हैं या सोशल सर्किल के लोग हैं वो भी इस जानकारी का लाभ ले सकें। और यदि आप ये चाहते हैं कि जो भी हमारे वीडियोस एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं उन सभी की नोटिफिकेशंस सीधे आप तक पहुँचे और वे वीडियोस भी आप तक पहुँच पाएँ, तो उसके लिए आप बेल आइकन ज़रूर दबा दें। तो इसी के साथ साथ अब हम अपनी वाणी को यहाँ पर देना चाहेंगे विराम और अपने आप सभी मित्रों से लेना चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।